हेलो गाइस, आज हम एक katori blouse की कटिंग करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। आज मैं चालीस साइज का katori blouse cutting करके दिखाने वाला हूं। तो आप लोग देखिए, ये सिंगल katori double katori हम दोनों कटिंग करके आपको दिखाएंगे किस तरह से किया जाता है बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे, पेपर पे कटिंग करेंगे हम, फार्मा कटिंग करेंगे। ये मुझे किसी ने ऑर्डर किया है फार्मे का, तो फार्मे के हिसाब से मैं कटिंग करके आपको दिखा रहा हूँ, स्टिचिंग नहीं करूँगा। और ये सबसे पहले एक मार्किंग करके ऊपर हम इस तरह से लेंथ नापेंगे। तो लेंथ जो भी है उस तरह से नाप लेना है। तो आप देखो स्क्रीन पे दिख रहा है सेवनटीन इंच लेंथ है, तो उसके हिसाब से हमको सेवनटीन इंच का लेंथ लेना है और डार्ट पॉइंट हमको इलेवन पे लेना है। तो इलेवन इंच हमारा डार्ट पॉइंट है। तो इस तरह से हम दोनों निशानों को ऐसे लंबा कर लेंगे, थोड़ा बड़ा कर लेंगे ताकि बराबर दिखाई देगा। तो इस तरह से जो भी मेजरमेंट है उस पर ही करेंगे, कुछ बढ़ाना घटाना नहीं है क्योंकि हम मार्जिन के साथ कटिंग नहीं करते हैं, मार्जिन अलग से उसमें ऐड किया जाता है। इसलिए जो है जितना मेजरमेंट है उतने पे ही मार्किंग लगाना है। तो देखिए शोल्डर जितना भी है उसका हाफ करना है, यानी कि फिफ्टीन हाफ है तो उसका हाफ पौने आठ इंच होता है, तो उतने पे निशान लगाना है। वहीं पे एक इंच डाउन कर देना है। एक इंच इस तरह से डाउन करेंगे, वहाँ पे से शोल्डर का स्लोप देंगे। और पौने तीन पे मैंने नेक का ब्रॉडिंग नापा है, यानी साढ़े पाँच पाँच इंच टोटल। इस तरीके से मैं निशान लगा के इस तरह से शोल्डर सिम का निशान लगा लिया, यानी स्लोप दे दिया। इस तरह से आपको देना है। जब भी आपको फुल शोल्डर लेना है तो इस तरह से एक इंच डाउन करना है। और जब डायरेक्ट कटिंग करते हो डीप नेक का तो उसको नहीं करना है, ठीक है। अब सेवन इंच पे मैंने एक निशान लगा दिया, ये आर्मोल डाउन का है, आर्मोल का लेंथ है मतलब, तो उतने पे लगा के वहीं पे हम अपर चेस्ट नापेंगे। तो हमारा अपर चेस्ट थर्टी एट है, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन हाफ होता है और आधा इंच बढ़ा के हम निशान लगा लेंगे। आधा इंच इसलिए बढ़ाना है कि हम डार्ट्स वगैरह देते हैं या प्रिंसेस कट में जो भी हम कट देते हैं डार्ट के डार्ट निकलता है वहाँ से, तो इसके लिए हमारा उसमें कम हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए हमको बराबर पे कर लेना है। अगर बढ़ा के लेना है, डमी के हिसाब से चलना है तो आपको और बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं ये बेसिक बता रहा हूँ, जो बिल्कुल ही इस तरीके से कटिंग करोगे तो बिल्कुल आसानी से कर लोगे। अब हमारा फुल बस्ट है फोर्टी है, तो उसको टेन से डिवाइड करेंगे और जो भी हमारा मेजरमेंट निकलता है यानी फोर इंच निकलता है फोर्टी के हिसाब से, तो हम वहाँ पे एक दो सूत माइनस पे ही लगाएंगे, ज़्यादा नहीं लगाना है। कभी भी जितना निकलता है अगर आप डिवाइड करते हो उस हिसाब से एक दो सूत कम लगाना है, ज़्यादा नहीं निकालना है। इस तरह से करके हम नीचे जो है पौना इंच का जो भी नीचे है जो वेस्ट का है वहाँ थ्री फोर इंच कम करके वहाँ निशान लगा लेंगे। और इस तरह से निशान लगा लेंगे। तो इसलिए लगाया जाता है कि वहाँ पे जब हम प्रिंसेस कट का शेप देंगे तो अच्छी तरह से शेप वहाँ बैठ जाएगा। इसके लिए वो पौना इंच किया जाता है, बाकी उसका कोई मतलब नहीं होता है। सीधा लगाओगे वो अच्छा नहीं दिखेगा, इसलिए आपको थोड़ा क्रॉस यानी पौना इंच के करीब आपको शेप दे देना है। और ऊपर हम क्या करेंगे, करीब दो इंच के करीब हम शोल्डर को कम कर लेंगे, यानी शोल्डर सिम है जो भी हमारा शोल्डर जो कम करना है फ्रंट से, वो डेढ़ से दो इंच के बीच में कम कर लेंगे। डेढ़ इंच भी करोगे चलेगा, दो इंच भी करोगे चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। आप इसमें कोई भी घबराने की बात नहीं है कि आप जो है सोचो दो इंच निकालूं कि डेढ़ इंच निकालूं, पौने दो इंच निकालूं, जो भी निकालोगे आपको बैठ जाएगा। क्योंकि डार्ट पॉइंट अगर आपने बराबर लिया है, सब कुछ बराबर होगा, तो आप शोल्डर थोड़ा कम ज़्यादा भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं आता है। ज़्यादा वो शोल्डर ढीला होने की वजह से गिरता है और बैक का लो जो है वो परफेक्ट कटिंग होता है तो नहीं गिरता है। तो बैक की कटिंग बराबर होगी, यानी कि जो भी हम बैक से कम करते हैं शोल्डर को, वो अगर परफेक्ट होगा तो गिरने का चांस कम होता है। और इस तरह से ये करने के बाद में हम क्या करेंगे, इस तरह से थोड़ा नीचे तक आके स्लोप दे देंगे हल्का सा आर्मोल के लिए, और वहाँ से हम शेप देंगे, जो भी प्रिंसेस कट का है वहीं से हमको देना है। तो ये हमको उतार लेना है। ये चार इंच उतारो, साढ़े चार इंच उतारो, साढ़े तीन इंच उतारो, इसका भी कोई वो नहीं होता है। खास करके आप आर्मोल के सेंटर से उतारोगे, जितना आर्मोल है उसका आधा निकालोगे तो भी अच्छा दिखता है। तो आपके सुंदरता के लिए होता है, कहाँ से आप शेप निकालोगे तो अच्छा दिखाई देगा। बाकी इसका कोई रीज़न नहीं होता है कि आप यहाँ से निकालना चाहिए, इतने पे निकालना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। आप डर डर के कटिंग मत किया करो, जितने डर के करोगे उतना ही आपका काम खराब होगा। डरना बिल्कुल नहीं है। डर के आपका जो भी काम करते हो, आप कुछ भी करते हो, ये स्टिचिंग और कटिंग की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, कोई भी काम आप डर के करते हो वो बेहतर नहीं होता है। तो इसीलिए आपको ये भी करना है तो डर के नहीं करना है। आप बिंदास कटिंग करो, बिंदास इस तरह से करो, एक बिगड़ेगा, दो बिगड़ेगा, कितना बिगड़ेगा, जितना ही बिगड़ेगा उतना ही सीखोगे। बिगड़ने से ही आदमी सीखता है, कभी भी गलतियों से ही आप सीख सकते हो कि अच्छा काम कैसे होता है। तो आपसे बिगड़ता है तो कोई बात नहीं, उससे क्या होता है कि एक बार आपको जब भी बिगड़ता है तो आपको एक सबक मिलता है। तो सबक बहुत ज़रूरी है। इस मैं जो सिखा रहा हूँ उससे ज़्यादा आपको नॉलेज मिलेगा उस सबक से। तो इसलिए जो है आपको नॉलेज लेना है तो अपनी गलतियों से ही लिया करो, ज़्यादा आप कामयाब हो जाओगे। तो इस तरीके से आपको शेप लगा लेना है जैसे मैंने लगाया है। तो अभी क्या है कि यहाँ पे पौना इंच का डाट आप दे सकते हो, एक इंच भी दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे कितना लगाना चाहिए। आपको ऐसा लगता है कि जब हमारे आर्मोल में झोल आता है ज़्यादा, वहाँ पे हमारे बस्ट में उभार ज़्यादा है तो यहाँ पे डाट ज़्यादा लगाना चाहिए, अगर कम है तो आपको कम लगाना चाहिए। तो देखिए दो इंच का फ़र्क है तो आप एक इंच के करीब आप लगा सकते हो, ज़्यादा भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें क्या होता है कि वहाँ से आप ज़्यादा लगाओगे तो नीचे से कम करना पड़ेगा, तो इसलिए आपको सोच समझ के जैसा भी लगे आप लगा सकते हो। यानी कि ज़्यादा भी आप डाट लगा दोगे तो क्या है कि बस्ट के ऊपर लूज लूज कपड़ा होगा, तो आप कप्स लगाओ या ना लगाओ वहाँ पे लूज लूज कपड़ा दिखेगा तो आपका फिटिंग बराबर नहीं आएगा। वो सब समझ के आपको लगाना है, जितना भी लगाना है लगा सकते हो। तो इस तरीके से लगाने के बाद में देखिए मैंने आर्मोल का शेप दे दिया है। तो आर्मोल नाप लेना है कि कितना हमारा आर्मोल है, बराबर बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है। तो हमारा आर्मोल सेवनटीन नाप है, मैंने नाप के चेक कर लिया है। तो उस हिसाब से ये सेवन इंच पे जब भी हम निशान लगाते हैं तो बराबर ही बैठता है। इसमें कभी कभी उन्नीस बीस होता है, ज़्यादातर नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग यहीं पे लगा के फिर चेक कर लिया करो और थोड़ा नीचे ऊपर करके आप सेट कर लिया करो।
जिस तरह का शेप उस तरफ है हमारे सेंटर वाले पार्ट में, वही शेप हमने कंटिन्यू इस तरफ कर लिया है। इसलिए शेप बराबर करना है कि जब हम इसको उसके ऊपर मीटो मीट करेंगे तो बराबर एक जैसा बैठेगा, एक दूसरे पे चढ़ेगा नहीं। तो यहाँ पे क्या है कि एक दूसरे पे चढ़ना नहीं चाहिए, नहीं तो वहाँ पे क्या कपड़ा लूज हो जाएगा। तो उस तरह से आपको कर लेना है। अब यहाँ पे डाट लगाना है आपको, तो फोर इंच का लगाओ, ज़्यादा बेहतर है, इसलिए कि जो दो इंच का फ़र्क है और ऊपर हमने एक इंच के करीब लगा लिया है, तो उस हिसाब से फाइव इंच होता है। तो फाइव इंच है, लेकिन ये फाइव इंच काफ़ी नीचे है। आप देखो कि कप्स के पास नहीं है, थोड़ा नीचे है, तो ये बराबर जाके फोर इंच के करीब ही बैठेगा जहाँ पे हमारा कप्स ख़त्म होता है। तो इसलिए आपको ये सब भी देखा जाता है, जितना डाट लंबा जाएगा उस हिसाब से डाट बढ़ते जाते हैं। तो आपको ये सब अपने हिसाब से काउंट करके चलना है। तो कप्स के करीब करीब चार इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, साढ़े तीन से चार इंच होना चाहिए। जब आपके कफ के राउंडिंग के करीब जो भी डाट्स होते हैं, तो इस तरह से जो भी आप कप्स लगा रहे हो तो कप के हिसाब से आपका इतना ही राउंडिंग होगा तो बराबर बैठेगा। तो इसलिए मैं डाट कम ज़्यादा लगाता हूँ। तो आप लोग को ऐसा फील होता होगा कभी कम लगाते कभी ज़्यादा लगाते, तो लेंथ के हिसाब से भी मैं माइनस कर लेता हूँ, कम ज़्यादा कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों को समझ के करना है, जो भी आप समझ रहे हो, देख रहे हो, इसको देख के अच्छी तरह अपने दिमाग में बिठाते जाओ किस तरह से मैं कर रहा हूँ, और मैं कम बता रहा हूँ, ज़्यादा समझो आप लोग। तो इस तरीके से देखिए मैंने डाट को बराबर कर लिया था, और उस तरह जो भी हमारा उधर का जो भी हमारा बचा है उसको माइनस करके इस तरह मैंने सवा तीन के करीब है उधर, तो सवा तीन के करीब लेके इधर से जो भी हमारा वेस्ट है उसके हिसाब से नाप के मेरा निशान लगा लिया। और यहाँ पे पौने दो इंच के करीब आपको लगा लेना है। मेरा मतलब है कि शॉर्ट कर देना है लेंथ को, क्योंकि ये बैक का लेंथ अब शॉर्ट होता है, तो बैक का लेंथ हमको यहाँ पे शॉर्ट कर लेना है। तो इसी हिसाब से आप दो इंच भी कर सकते हो, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। आप दो इंच भी करते हो तो क्या बैक एकदम स्ट्रेट आएगा। आप थोड़ा लंबा रखना चाहते हो तो लंबा भी यहाँ पे रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। कोई कोई क्या लंबा पहनता है, किसी किसी का देखो आप देखोगे ध्यान से ब्लाउजों में साइड लटका हुआ दिखता है, तो किसी किसी को पसंद होता है बैग लंबा चाहिए होता है, तो उस तरह से वो लंबा रखते हैं। अगर ज़्यादा बैग लंबा रखते हो तो क्या कि वो रिंकल करके ऊपर की तरफ सरक के चला जाता है, यानी जो भी हमारा जिसका भी थोड़ा सा पेट बड़ा होता है वो सरक के blouse ऊपर चला जाता है। तो इसलिए ज़्यादा लेंथ नहीं रखा जाता है, लेंथ हिसाब से बैक का तो खास करके कम रखना चाहिए। तो इस हिसाब से मैं कम रखता हूँ, तो आप लोग को देखो कितना रखना है आप रख सकते हो। तो इस तरीके से हम अब नेक का निशान लगाएंगे। तो सेवन हाफ पे हमने निशान लगाया, क्योंकि हमको किसी ने ऑर्डर दिया है पेपर फार्मा कटिंग के लिए, तो उनके लिए मैं कटिंग कर रहा था। तो मैं सोचा चलो वीडियो भी बना देता हूँ ताकि उनको ये समझ में आ जाएगा कि मुझे किस तरह से कपड़े पर रख के कटिंग करना है या जो भी है। लेकिन कपड़े में रख के कटिंग करके दिखाने वाला नहीं हूँ, कटिंग करके इसलिए दिखा रहा हूँ कि मैं ये कटिंग कर ही रहा था, तो मैं सोचा चलो आप लोग को इसका वीडियो भी बना देता हूँ, अपलोड कर देता हूँ, ताकि आप लोग को रिस्पॉन्स जो है हो सकता है वो मैडम ने दिया तो आप लोग को पता चल जाएगा। तो इसलिए जो है ये कंफर्म करने के लिए कि मैं कटिंग करके और किसी को फर्मा दे रहा हूँ तो उनको फिटिंग आ रहा है या नहीं आ रहा है, उनको पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये सब बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कुछ भी बना देना, कुछ भी करना, ये मेरे फितरत में नहीं है, ठीक है। तो मैं बहुत सोच समझ के काम करता हूँ, तो इस हिसाब से मैं करता हूँ कि भाई जो भी मैं बताऊँ, जो मैं जानता हूँ, भले मेरे से गलतियाँ होती है, ठीक है, मैं जो बताऊँ उसमें गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप लोग को भी भरोसा होना चाहिए। क्योंकि मुझे अगर फॉलो आप लोग कर रहे हो तो आप लोग से गलती होगा तो सारा का सारा दोषी मैं ठहराऊँ ठहराया जाऊँगा, जैसे अपने ही आप में अपने मतलब खुद को गिल्टी महसूस करूँगा। तो इसलिए जो है मैं अच्छी तरह से सोच समझ के आप लोग को ये बताता हूँ। तो देखिए जितना भी है आप इसमें आपका लेंथ बराबर इसमें है। बहुत सारे blouse हमारे पास आते हैं, उनका लेंथ कम होता है, जो डार्ट पॉइंट के हिसाब से जो नीचे का लेंथ होता है वो कम होता है, तो इसमें इनफ है। तो इसलिए मैंने अच्छी तरह से सवा तीन पे निशान लगाया, आप साढ़े तीन पे भी लगा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से लगाएंगे तो अच्छी तरह से ये ये जो हमारा बीच का जो कटोरी का पार्ट है ये अच्छी तरह से बैठेगा। तो कभी भी कटोरी का पार्ट बिठाना है तो सवा तीन साढ़े तीन पे लगाना ही चाहिए। लेकिन क्या है, किसी किसी का शॉर्ट blouse होता है तो उतना बचता नहीं है कि बेल्ट के लिए हम उतना कर सके, इसलिए इस तरह का शेप हम कटिंग करते हैं तो उसमें बैठ जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। लेकिन एक शेप दिखना चाहिए, वहाँ से वो नहीं दिखता है, इसीलिए हम जो है क्या करते हैं कि उसको जो है ऊपर की तरफ देते हैं ताकि हमारा लेंथ उसमें कवर हो जाए, अच्छी तरह से बेल्ट भी दिखाई दे। बाकी कोई रीज़न नहीं होता है। आप लोग सोचोगे कभी कम पे लगाते हैं, कभी ज़्यादा पे लगाते हैं, तो यही वजह है कि मतलब लेंथ हमको इसमें इनफ मिला है तो इसलिए हमने लगाया है अच्छी तरह से। जिसमें नहीं मिलता है उसमें हम थोड़ा कम लगाते हैं, यानी ऊपर का जो पार्ट है उसको कम कर देते हैं, तीन से कम में कर लेते हैं, यानी पौने तीन पे भी, ढाई पे भी कर देते हैं। इसमें हमने अच्छी तरह से लगा लिया है क्योंकि हमको अच्छा बेल्ट इसमें चौड़ा मिल रहा है, इसके लिए हमने लगाया है। तो इस तरीके से आप लोग लगा के बनाओगे और समझ के बनाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अच्छी तरह से समझा करो और उसके बाद आप लोग कटिंग किया करो, तो आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो इस तरीके से मैं देखिए कटोरी का जो भी शेप होता है मैंने लगा लिया है। अब इस तरह से मैंने निशान लगा दिया। कटिंग में कुछ भी हेर फेर करना होगा तो मैं कर लूँगा, क्योंकि कभी भी मेरा मार्किंग अगर सही नहीं होता है तो मैं चेंज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने सेंटर का जो डाट निकाला है बिल्कुल माइनर निकाला है दो सूत का, तो इसी तरह दो सूत इधर भी हम माइनस कर देंगे। तो इस तरह से क्या होगा, नेक और टाइट हो जाएगा। और डाट को जब हम क्लोज करेंगे सेंटर वाले डाट को, तो ये जो वहाँ पे गड्ढा पड़ जाता है, तो इस तरह गड्ढा भी नहीं पड़ेगा, एकदम स्ट्रेट जाएगा, एकदम वो लाइन जो है फ्रंट का वो स्ट्रेट जाएगा। इसके लिए हमको उस तरह से निकाल देना है। अब हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग हमको मार्किंग पे ही करना है और उसके बाद जब भी हमको कपड़े पे कटिंग करना होगा तो हम इस तरह से बढ़ा के कटिंग करेंगे। तो इसमें मैं कपड़े पे फैब्रिक पे कटिंग करके नहीं दिखाने वाला हूँ, इसका स्लीव वगैरह कटिंग करके दिखा दूंगा मैं।
इसके बाद बैक कटिंग करेंगे और स्लीव्स का कटिंग करके आपको दिखा देंगे, तो उससे आप लोग समझ लीजिए। अगर आपको कपड़े का कटिंग देखना है तो आप कोई भी blouse मेरा देख सकते हो, जो भी मैं स्टिचिंग करता हूँ तो उसमें कपड़े पे कटिंग मैं दिखाता हूँ। तो हर फर्मे का क्या स्टिचिंग करके दिखाना ज़रूरी नहीं होता है, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं आप लोग को हर blouse का मैं स्टिचिंग दिखाऊँ तो ही आपको समझ में आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप जो है कटिंग करना सीख लो, स्टिचिंग आप करोगे, करना जानते होगे तो एक blouse का आप वीडियो देखो या दस blouse का देखो, बात तो वही है, क्योंकि स्टिचिंग का तरीका बस वही होता है, जैसा मैं एक ही जैसा सब मैं दिखा के मतलब क्या है। क्योंकि आप अगर आपको शक होता है कि ये हम blouse सिल नहीं पाएंगे, ये कौन सा पार्ट कहाँ ज्वाइन करना है, तो समझ में आता है। तो वो बिगनर लोग इस तरह से करते हैं जिनको बिल्कुल पता नहीं होता है कि कौन सा पार्ट कहाँ का है और कहाँ ज्वाइन करना है, इसलिए उनको कन्फ्यूजन होता है, तो वो डिमांड ज़्यादा करते हैं। लेकिन जो जानकार हैं, जिनको कटिंग स्टिचिंग यानी कि काफ़ी हद तक आता है और थोड़ी बहुत मतलब प्रॉब्लम है, तो उनके लिए क्या है कि ये सब परमा कटिंग पे बराबर समझ में आ जाता है कि इस तरह का हम कटिंग करेंगे तो बराबर ये हमारे लिए परफेक्ट है। तो मेरे कटिंग को बहुत लोग फॉलो कर रहे हैं और बहुत लोग को फ़ायदा हो रहा है, तो मुझे इसी में खुशी मिल जाता है कि चलो भाई किसी को फ़ायदा हो रहा है तो मुझे खुशी मिलता है सुन के। तो मेरे व्हाट्सएप पे आते रहते हैं मैसेज वगैरह कि हाँ मुझे ये फ़ायदा हुआ, ये हुआ, तो मुझे अच्छा लगता है कि इसी तरह से देखिए मैंने ये जो भी ये सीखा है वो मैं आप लोग को शेयर करना चाहता हूँ कि ताकि आप लोग जो है इसको फॉलो करो और इससे सीखो। आप लोग को फ़र्क अगर मिल रहा है, अच्छा मिल रहा है, तो प्रॉब्लम क्या है सीखने में। अगर मैं जो सिखा रहा हूँ वो परफेक्ट नहीं है या सबके जैसा ही है तो आपको नहीं सीखना चाहिए। अगर मैं बना रहा, जो भी बता रहा हूँ ये सबसे अलग है, ईजी है, आसान है, परफेक्ट फिटिंग आता है, तो आपको सीखना चाहिए। अभी देखो बैग मैंने रखा है, जहाँ उंगली रखा है वहाँ पे देखिए दो सूत मैंने माइनस कर लिया है। तो इस तरीके से नेक के पास मैंने दो सूत माइनस किया है और पहले भी मैंने माइनस करके कटिंग कर लिया था फ्रंट में, तो आपने देखा होगा, उस हिसाब से ये माइनस कर लेंगे। तो इस तरह से बैक का जो भी हमारा इलेवन इंच लो है ये परफेक्ट अपनी जगह पे जाके बैठेगा और जितना भागना है शोल्डर उतना ही भागेगा और सही जगह पे जाके ये रुक जाएगा। तो इसलिए जो है ये सब बहुत ही ध्यान से आपको कटिंग करके ध्यान से देखना है कि कैसे मैं कर रहा हूँ। और अपर चेस्ट का जो मार्किंग है, जो ने मैंने जो लगाया था, यानी कि बढ़ा के नहीं, जो मैंने पहले मार्किंग किया नहीं फोर से डिवाइड करके साढ़े नौ इंच पे, उसी पे ये मैंने निशान लगाया है। लेकिन जो मैंने क्वार्टर इंच माइनस किया तो ये क्वार्टर इंच और माइनस हो गया होगा, तो माइनस होना चाहिए। अगर डीप नेक है टेन के बाद है तो आपको यहाँ पे माइनस क्वार्टर इंच होना ही चाहिए, और नहीं टेन पे है तो बराबर पे होना चाहिए। तो ये इलेवन इंच हमारा नेक है, तो देखिए मैं इलेवन पे निशान लगा रहा हूँ, तो ये क्वार्टर इंच ऊपर अपर चेस्ट पे माइनस होना चाहिए बैक का, फ्रंट का नहीं होना चाहिए। फ्रंट का ठीक है, आप उसमें क्वार्टर इंच बढ़ा के भी रखोगे तो को, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बेहतर है, ठीक है। तो इस तरह से हम माइनस पे रखेंगे बैक को, तभी ये बैक टाइट बैठेगा, पीछे से अच्छी तरह से बैठेगा।
अब हम वेस्ट को भी चेक कर लेंगे। वेस्ट जितना भी है फोर से डिवाइड करने के बाद उतना निशान लगाएंगे और एक से पौना इंच के करीब हम यहाँ पे डाट दे देंगे। एक इंच भी दे सकते हो, पौना इंच भी दे सकते हो, इससे ज़्यादा आपको नहीं देना है, नहीं तो डाट जब मारोगे आप तो उसमें क्या बबल आता है और जहाँ पे एंडिंग होता है डाट का वहाँ पे फुग्गा फुग्गा सा दिखता है, वो अच्छा नहीं दिखता है। तो इस तरीके से आपको नीचे का इस तरह से बंद कर लेना है और साइड भी बंद कर लेना है। तो ये हमारा हो गया। ये होने के बाद हम आर्मोल वगैरह का शेप देंगे। तो आर्मोल अपने हिसाब से आप हाथ से भी दे सकते हो, फ्रेंच करवा से भी इस तरह से स्ट्रेट ऊपर से लाना है। अंदर की तरफ हल्का सा जाएगा तो भी चलेगा, लेकिन बाहर की तरफ बिल्कुल नहीं आना चाहिए। यहाँ भी झोल आता है, बैक के आर्मोल में भी बहुत झोल आता है, ये भी आपको ध्यान देना है। और कभी भी बैक का आर्मोल है फ्रंट के मुकाबले आधा इंच बड़ा होता है, इसलिए बड़ा होता है कि आपके बॉडी में भी देखो आप फ्रंट के मुकाबले बैक का आर्मोल बड़ा होता है और बैक का आर्मोल बड़ा होगा तभी शोल्डर का सीम अच्छी तरह अपनी जगह पे बैठेगा। नहीं अगर आप बड़ा रखते हो तो पीछे की तरफ वो ज्वाइंट जाएगा, शोल्डर का ज्वाइंट वो बैक की तरफ जाएगा, फिर पूरा गला आपका पीछे की तरफ जाएगा। तो वो सब ध्यान रखना है और वो सब ध्यान रखते हुए करना है। कभी ये मत सोचो कि ये जो है बैक का आर्मोल बड़ा है और फ्रंट का छोटा है, छोटा होगा तभी वो टाइट बैठेगा और बैक बड़ा होगा तभी अच्छी तरह से अपनी जगह पे बैठेगा। तो आर्मोल का शेप लगा के और मैंने क्या किया, नेक का भी शेप लगा लिया अच्छी तरह से और उसके बाद हमने कटिंग कर दिया। ठीक है, तो इस तरह से कटिंग कर लेना है। और लेंथ देखिए मैंने थोड़ा बढ़ा के कटिंग किया है मार्किंग से नीचे, क्योंकि हम जब डाट लगाएंगे सेंटर जो भी हमारे बैग में, तो डाट में वो थोड़ा सा शेप आता है, इसके लिए हमको करना चाहिए, क्योंकि एकदम स्ट्रेट कटिंग नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे, इसको मिला लेंगे। शोल्डर सेम एकदम एक जैसा होना चाहिए, छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर बराबर होगा तभी जो है अच्छी तरह से शोल्डर जब ज्वाइन करोगे तो अच्छी तरह से ये बैठेगा। आप स्लीव वाला बनाओ या बिना स्लीव वाला बनाओ, अगर आर्मोल आपको बराबर ही रखना है, एक जैसा रखना है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए बाद में कि छोटा पतला चौड़ा पतला जो भी आपने कर दिया फिर वो अच्छा नहीं दिखता है। और इस तरह से हम डाट को कटिंग कर लिए, जो भी आधे आधे पे फोल्ड करके मैंने कटिंग कर लिया। अब क्या करेंगे, डाट को क्लोज करके इस तरह से स्ट्रेट एक लाइन लगाएंगे और लाइन लगाने के बाद हम क्या करेंगे, उसको कटिंग करके सीधा कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा बैक का जो भी है, ये हमारा जो वेस्ट होता है वो एकदम स्ट्रेट हो जाता है। तो इसलिए इस तरह का कटिंग कर लेंगे तो बराबर ये बैठ जाता है। ठीक है, तो इस तरह से कटिंग करके निकाल देना है आपको। ये कटिंग हमारा कंप्लीट हो गया। देखिए किस तरह का दिख रहा है। इस तरह से ही आप कटिंग करो, पर एकदम परफेक्ट कटिंग किया करो। अगर आप अच्छी कटिंग करते हो आपको भी कटिंग करने में मज़ा आएगा। मज़ा आना ज़रूरी है। अगर आप काम कर रहे हो मज़ा नहीं आ रहा तो समझ लो वो ठीक नहीं है। बैक का कटिंग कंप्लीट हो गया, हम फ्रंट का कटिंग कर लेंगे। जो भी अधूरा हमने छोड़ा था तो अब हम इसका जो भी कटोरी का पार्ट है इसको कटिंग करके आपको दिखाएंगे किस तरह करना है। तो सबसे पहले हम डाट को क्लोज कर लेंगे। इस तरह से डाट के पार्ट को कटिंग करके उसके बाद हम क्लोज करके और उसको मीटो मीट करके सेट कर लेंगे कि कैसा दिख रहा है। तो सबसे पहले आर्मोल को ठीक करेंगे। यहाँ पे आर्मोल में कोई भी प्रॉब्लम आपको दिखता है तो आप सेट कर लिया करो। थोड़ा सा यहाँ पे तार निकाल दिया जाता है, जैसे कि फ्रंट में जो हल्का सा होता है वो सेट कर लेना है। तो देखिए अभी कैसा दिख रहा है। यहाँ पे भी अल्टर बहुत आता है, तो ये सब चीज़ में ध्यान देना है। कभी भी आर्मोल छोटा मत कटिंग करो। आर्मोल छोटा होने की वजह से ये ऊपर की तरफ चढ़ता है तो अक्सर करके साइड में झोल आता है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने कटिंग कर लिया। देखो मार्किंग से थोड़ा हटा के कटिंग किया क्योंकि शेप में मुझे दिक्कत दिख रहा था, तो इसलिए आपको भी इस तरह कर लेना है। अब इसको हम चिपका लिए, कटोरी के पार्ट है, इस तरह से हम कर लेंगे। तो इस तरह से क्या करना है कि मैं दो कटोरी कटिंग करके आपको दिखा देता हूँ। सिंगल करना है तो सिंगल भी आप कर सकते हो, डबल करना है डबल कर सकते हो। तो मुझे फर्मा भेजना है किसी को, इसलिए मैं दो कर लेता हूँ। तो पहले आपको रख के दिखाता हूँ किस तरह का दिख रहा है। तो इस तरह का मैंने कटिंग कर लिया है। अब मैं रख के दिखा रहा हूँ कि ये किस तरह से होता है। तो अभी देखिए ये इस तरह से मैंने रखा, तो ये ये हमारा इस तरह का डाट को क्लोज करके हम कटिंग कर लेंगे। जो भी सिंगल कटोरी करेंगे तो ये सेंटर वाले डाट को हम क्लोज करके आप कटिंग करके रख लेंगे एक फर्मा, और एक फर्मा जो है डबल कटोरी का हम कर देंगे। तो पहले इस तरह से क्या करना है, निशान लगाना है, यानी उसको क्लोज मैंने नहीं किया तो क्लोज कर देना है इस तरह से निशान लगा के, उसके बाद हमको कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पे ज़रूरत नहीं है आपको वहाँ डाट लगाने का, सिंगल एक नीचे का जो डाट देख रहे हो वही लगा दोगे तो अच्छी तरह बैठ जाएगा। और मैंने एक वीडियो में बताया था कि ये डाट किस तरह मारना है कि वहाँ पे पॉइंट नहीं बनना चाहिए। कभी भी डाट लगाओ तो स्मूथ एकदम उतारा जाता है, बिल्कुल पॉइंट वहाँ नहीं बनना चाहिए। जब भी आप सिंगल कटोरी करते हो तो बहुत लोगों के blouse में देखा होगा आपने पॉइंट निकलता है, तो पॉइंट अच्छा नहीं दिखता है। वहाँ पे स्मूथ एकदम राउंड राउंड होना चाहिए। तो राउंड एकदम कैसे आएगा वो आपको स्टिचिंग में अच्छी तरह से स्टिचिंग में डाट लगाना है। तो मैंने एक वीडियो में बताया है, मुझे याद नहीं आ रहा कौन सा वीडियो है। तो इस तरीके से आप करके और कभी भी ट्राई करके आप देख लेना, आप अच्छी तरह से डाट लगा करो। अगर आप लोग को किसी को भी उस तरह का अगर जानना है कि किस तरह का यहाँ का डाट लगता है तो मैं वो वीडियो ढूंढ के आप लोग को उसका लिंक भेज दूंगा, तो आप लोग समझ जाओगे किस तरह डाट लगता है। तो इस तरह से एकदम ऐसे पकड़ के और स्मूथ करके लगाया जाता है। तो अच्छी तरह से एकदम स्मूथ लगाओगे तो वहाँ पे पॉइंट नहीं बनेगा। तो स्टिचिंग में भी क्या टेक्निक होता है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी पकड़ के कहीं भी सिलेंगे तो अच्छी तरह हो जाता है, ऐसा नहीं है। तो हर चीज़ में एक टेक्निक होता है, कटिंग हो या स्टिचिंग हो। तो आप लोग अगर जानते हो तो अच्छी बात है, नहीं जानते हो तो ये सब जाना करो, सीखा करो, ट्राई किया करो कि मैं क्या चीज़ मुझसे मिस्टेक हो रहा है उसको कैसे मैं सुधारूंगा तो सही हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने सिंगल कटोरी कटिंग कर लिया था, अब डबल कटोरी इस तरह से कटिंग कर लेंगे। तो दो पार्ट मैंने कर लिया, नीचे का पार्ट हम इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। तो इसको ज्वाइंट करने से पहले हम दूसरे पेपर पे इसको भी कटिंग कर लेंगे, और जो भी नीचे की तरफ थोड़ा सा शेप गड्ढा की तरह दिख रहा है उसको भी हम थोड़ा सही कर लेंगे। तो इसलिए मैंने दूसरा कटिंग करना सोचा कि दूसरा कटिंग कर लूँ ताकि ये सही हो जाए। तो देखिए वो सेंटर में डाट के पास थोड़ा सा गड्ढा हो रहा था और मैंने थोड़ा सीधा कर लिया। अब इस तरह से मार्किंग करके हम कटिंग करके इसको हटा देंगे और उसको यूज़ करेंगे। तो इस तरह से आप कर सकते हो कि आपको जब भी इस तरह से कटिंग करने में कोई भी डाट पे दिक्कत होता है तो आप इस तरह से आप चेंज करके दूसरा कटिंग कर सकते हो, ठीक है। और नहीं तो ऐसा ज़रूरत नहीं पड़ता है कि आपको दूसरा कटिंग ही करना है। तो मुझे किसी को भेजना है इसके लिए मैं इस तरह से फ्रेश कटिंग कर रहा हूँ, नहीं तो मैं अपने लिए करता हूँ तो ऐसा यूज़ कर लेता हूँ उसको, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं रख के आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह का दिखता है। तो ये देखिए डबल कटोरी रखना है तो इस तरह से रख के आप कर सकते हो, इस तरह से ज्वाइन करोगे परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कर लेना है।
ये और इस तरह से रख के देखेंगे तो इस तरह उभार आएगा। जब ज्वाइन करेंगे तो इस तरह से उभार ऑटोमेटिक आता है। तो इस तरीके से आप जोड़ते जाओगे तो परफेक्ट हो जाएगा। तो ये सब आपको इस तरह से बराबर जो भी जहाँ का कटिंग है वहीं पे ज्वाइंट करना है। तो आपको निशान लगा लेना है कौन सा पार्ट कहाँ ज्वाइंट करेगा, आप समझ में आ जाएगा। अब मैं दूसरे पार्ट को भी इस तरह से रख के दिखा देता हूँ, यानी सिंगल जो कटोरी कटिंग किया है मैंने, तो इस तरीके से रख के ये भी देखिए बराबर एकदम है। तो इसमें सिर्फ एक डाट नीचे लगाना है, बाकी आपको ये ज्वाइंट मार देंगे पैनल का तो बराबर हो जाएगा और नीचे बेल्ट ज्वाइंट कर देंगे, हो जाएगा katori blouse. तो इस तरह से जब कटिंग करेंगे सिलेंगे तो इस तरह से बराबर हो जाएगा। तो बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान है, आप लोग को आता ही होगा। और जिसको नहीं आता है उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि उनको जो है इस तरह से रख रख के बिठा लेंगे, आराम से बैठ जाता है। तो ये दोनों मैंने कटिंग करके उनको दे दिया पेपर, ताकि वो जो भी यूज़ करना चाहे वो कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इसके अलावा मुझे पैटर्न पेपर भी भेजना है, जो मेन होता है उस पर कटिंग करना है। ये तो मैंने ऐसे ही कटिंग किया वीडियो बनाने के लिए, साथ में मैं ये भी भेज दूंगा। अब मुझे स्लीव्स का कटिंग करना है, तो जो उन्होंने मेजरमेंट दिया है सेवन हाफ का, तो सेवन हाफ पे हम इस तरह निशान लगाएंगे। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, बाइसेप का नाप दिया उन्होंने फोर्टीन हाफ दिया, तो इस तरह से सवा सात पे मैंने निशान लगाया। अब उन्होंने बॉटम का दिया है और थर्टीन हाफ का दिया है, तो उसको देखिए हमने हाफ करके निशान लगा लिया। इस तरह से हम टर्न करेंगे तो जो भी हमारा आर्मोल है सेवनटीन हाफ, तो जहाँ भी आ रहा है उससे क्वार्टर इंच थोड़ा सा बढ़ा के एक दो सूत हम निशान लगाएंगे। जहाँ भी बैठता है वहीं पे हमको इस तरह निशान लगाना है। इस ये जो भी हमारा बाइसेप का लाइन है उस पर टच जहाँ पे हो जाए वहीं पे हमारा समझो ये हमारा टर्न करके कर लेंगे तो ये बराबर बैठ जाता है। तो वहीं पे हमको ला के ख़त्म कर देना है। तो इस तरह से करके हमको अब इससे दे देना है। तो इतना सब झंझट करके कटिंग करके कुछ मतलब नहीं है। आप इस तरह से भी कटिंग करोगे तो आसानी से हो जाता है। मैं इजी तरीका ढूंढ के आप लोग को बताता हूँ कि किस तरह आप लोग करोगे तो इजी होगा, जल्दी होगा, अच्छा होगा। तो आप लोग ट्राई कर करके देख लो अच्छा है या नहीं है, ठीक है। अब हम इसका ताल निकाल देंगे आगे से और इस तरह से हमारा ये कटिंग का भी कंप्लीट हो जाएगा। तो स्लीव्स का शेप देखिए किस तरह का दिख रहा है। स्लीव्स का शेप अच्छी तरह से कटिंग करना है और इस तरह से आधा इंच के करीब इस तरह से निकालना है। आधा इंच एक सूत, पौना इंच से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। इस तरह कटिंग करोगे तो शेप अच्छी तरह से आएगा। तो ये बराबर ताल निकाला जाता है, जो भी फ्रंट का पार्ट होता है और जो ये शेप देते हैं इस तरह से होता है। और कैप हाइट मैंने नहीं बताया, ऑटोमेटिक कैप हाइट एकदम परफेक्ट निकलता है। तो इस तरह से कटिंग करोगे तो आपका जो भी स्लीव वगैरह है एकदम परफेक्ट कटिंग होता है, कोई इसमें दिक्कत नहीं होती है। तो मेरा ये कटिंग पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, दोस्तों में शेयर करो। और चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।